सबी बाईयों को नमस्कार सबी का सुआगत करते हैं आपके अपने चैनल यादव डेरी फार्म पे यादव डेरी फार्म सबसे कम टाइम में उत्तम दर्जे का पसू दिखा हर्याना परदेश ही नहीं बलकि पूरे अधर कंट्री तक इस चैनल को पसंद किया सबी बाईयों ने और काफी पसंद करने के जो कारण है वो हमने भी एक प्रियास किया कि पसू हर बार उत्तम दर्जे का दिखाएं तो इसके लिए हम सभी बाईयों का दन्यवाद करते हैं आज की वीडियो हम लेके आ रहे हैं पहली बार किसी हीफर की और वो भी आपके अपने फारम यादव डेरी फार्म से सबसे पहले जो भाई नए जुड़े हैं वो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें साथ में बैल आइकन प्रेस करें और जो भाई पेज पे देख पा रहे हैं वो फेस्बुक पेज को भी लाइक करें तो आज जो सबसे पहले नए जुड़े हैं उनको मैं बताना चाहूँगा अपने फार्म का एड्रेस गाउं खेडा थरू डिस्टिक जजजर हर्याना से जजजर जिसमें एक सेक शांदार मुर्रा रिकार्ड 26-27-28 किलो तक करवा चुकी है तो हमारा जो फारम रेवाडी नार परनोल रोहत्तक और बिवानी से 50-55 किलो मिटर की दूरी पे है और कैमरे के सामने पहली बार काफी लंबे टाइम से इस कटडी के पिछे हम गोम रहे थे और आज ये हमारे फारम पे आ चुकी है बहुत ही बहतरीन क्वालिटी M29 का सीमन लगवाया था और जो बोलने में और क्वालिटी में सभी बाई आंकलन कर सकते हैं बिल्कुल छोटा सिंग फुल साइज बिल्कुल जैड बलैक कलर टैल निचे से डेड इंच वाहिट क्योंकि इसकी जो मदर का मिल्क सेकेंड टाइम में 20 किलो और काफी मुश्किल से मिली है कटड़ी अच्छी खासी लागत बर लेकिन चाहे हमारे फार्म पे रहे चाहे किसी भाई के पास जाए जो सोखीन बंदा इसको रखना चाहता है सोख के तोर पे एक मुर्रा अपने गर पे हम कोशिस करेंगे कि किसी अच्छे बायर्स के हाथ में या आगे पहुंचे बाकि इसकी जो टीच की स्पेसिंग है जगें के आभाओ के कारण सेल परचेज में बुल काफी अच्छा तयार हो चुका है और काफी भाईयों की डिमांड थी कि अच्छे रिकार्ड वाली बैंस का कटड़ा तो सबसे पहले फोकस इस कटड़ी पे करवा रहे हैं ये देखे बहुत ही प्यारी बहुत ही छोटा है च्छोटा सींग और लंबा फेस जो एक मुर्रा के करेक्टर हम तलासते हैं वो इस कटड़ी के अंदर है साथ में आज टिकेट जो हम आपको दिखा रहे हैं इस वीडियो में इसका एक कारण की काफी भाई बोलते हैं कि 20 किलो दूद हो 25 किलो कम्पलीट पूरा उसको पिला एक महीने की एज थी उस टाइम पे डेथ हो गई थी और अभी 6 महीने और 20 दिन की उमर में इस मुर्रा बुल टिकेट जिसका नाम हमने रखा था इसका आप साइज देख सकते हैं बहुत ही बहतरीन साइज और M29 का एक खुद है मदर का मिल्क 24 किलो अपने फार्म पे ही था अचानक दो गंटे के अंदर 20 की डेथ हो गई नहीं तो उमीद ये थी कि और भी अच्छा दूद का काफी बाईयों ने दूद देख भी रखा था लेकिन उसके बाद हमने कटड़े को रखने का विचार के आप देख सकते हैं जो बाई कटड़े तयार करते हैं वो एक बार और शाम को दो किलो दूद इसको पिलाया है और दो काफ प्लान के पैक इसको तीन-तीन किलो के हम खिला चुके हैं बाकी तेल वगएरा कुछ भी नहीं दिया है काफ की गरोथ जो बुल तयार करने वाले हैं वो देख सकते हैं मदर बहुत ही छोटे सींग की थी अच्छा साइज था और कटड़े का भी साइज जिस हिसाब से है आने वाले टाइम में अच्छे-च्छे जो कटड़े हैं उनके पास में अगर खड़ा होगा तो अलग ही दिखेगा और अडर का साइज बहुत ही बैतरीन था मदर का वैसे ही हम उमीद कर सकते हैं कि अभी सुबह करें सभी को मेरी तरफ से नमस्कार